So hi guys, what's up and welcome back to GC 3.0। क्या हालचाल, कैसे चल रही है पढ़ाई? मेरा लास्ट वीडियो मिल गया जिसमें कि term 1 एंड टर्म 2 का सिलेबस आ चुका है cbse वाले स्टूडेंट्स के लिए। एंड, uh, बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल आया कि सर अब हम jee का प्रिपरेशन कर रहे हैं, हम neet का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप कैसे पढ़ाओगे? भाई मैं तो jee neet के लिए पढ़ा रहा हूँ, हम तो उसी लेवल पे पढ़ाई करेंगे, हम तो उसी स्तर की चीज़ सीखेंगे। हाँ, पढ़ाने का तरीका थोड़ा सा बदला जाएगा। केमिकल काइनेटिक्स जो मैं पढ़ा रहा था वो मैं कंप्लीट करूंगा, यानी आप लोगों को अभी Gravity Circle YouTube channel पर AARAMBH Batch में पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ elements के वीडियो मिल रहे हैं, मिलते रहेंगे। ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स यानी gc 3.0 बैच के स्टूडेंट p block elements हम आज से शुरू करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि केमिकल काइनेटिक्स रोक दिया जाएगा, नहीं। केमिकल काइनेटिक्स में हार्डली 3 या 4 लेक्चर बचे हैं, वो आएंगे। यानी अब क्या होगा, मैं पैरेलली 2 चैप्टर चलाऊंगा, इधर केमिकल काइनेटिक्स खत्म करूंगा, इधर p block शुरू करूंगा। जैसे ही केमिकल काइनेटिक्स खत्म होगा हम p block पर स्विच कर जाएंगे। हम p block कंप्लीट करने के बाद halo alkane, halo arenes, alcohol, phenol, ether और बायोमोलिक्यूल्स कंप्लीट करेंगे। क्यों? क्योंकि एज पर term 1 syllabus. लेकिन पूरा पढ़ेंगे, कुछ छोड़ेंगे नहीं। jee और neet को ध्यान में रख के पढ़ेंगे, सारे स्टेट boards को ध्यान में रख के पढ़ेंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आओ मिलकर शुरू करें आज से एक नया चैप्टर जिसका नाम है p block elements. बेसिक आप सभी लोग जानते हो what are p block elements. वो एलिमेंट्स जिनका वैलेंस शेल का इलेक्ट्रॉन यानी लास्ट इलेक्ट्रॉन पी ऑर्बिटल में जाकर फिट होता है, उसे p block elements बोला जाता है। पीरियोडिक टेबल के अंदर आप लोगों को ग्रुप 13 से लेकर ग्रुप 18 तक p block elements दिखाई देते हैं, टोटल 6 ग्रुप, क्योंकि आपके पास में p orbitals P X, P Y और पी जेड नाम के होते हैं और हर ऑर्बिटल में टोटल 2 इलेक्ट्रॉन एकोमोडेट किए जा सकते हैं, इसलिए पी एक्स में 2, पी वाई में 2 और पी जेड में 2, टोटल 6 इलेक्ट्रॉन्स। इसी वजह से आपके पीरियोडिक टेबल में भी आपको 6 ग्रुप दिखाई देते हैं, ग्रुप 13 से लेकर ग्रुप 18। ग्रुप 13 के पी ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन, 14 के पी ऑर्बिटल में 2, 15 के पी ऑर्बिटल में 3, ऑक्सीजन के पी ऑर्बिटल में 4, हेलोजन के पी ऑर्बिटल में 5 और नोबल गैसेस के पी ऑर्बिटल में यानी ग्रुप 18 के पी ऑर्बिटल में 6 इलेक्ट्रॉन। तो टोटल 6 ग्रुप्स आपको दिखाई देते हैं इलेवेंथ वाले सिलेबस के अंदर। यानी अगर मैं आपसे ट्वेल्थ की बात करूं तो लास्ट ईयर में आप लोगों को class 11th के अंदर ग्रुप 14 और ग्रुप 13 अच्छे तरीके से पढ़ा चुका था और आज हम लोग हमारे class 12th के चैप्टर p block के अंदर शुरुआत करेंगे group 15 elements से पढ़ना। We will start talking about group 15 elements. हम group 15 elements को आज से पढ़ना शुरू करेंगे। तो चलो गाइस, सबसे पहले एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात लिखो, group 15 elements is basically nitrogen family. हम लोग सब जानते हैं ये कौन सी फैमिली होती है, नाइट्रोजन फैमिली। इन्हें निकोजेंस बोला जाता है। They are also called as pnictogens. Why they are also called as pnictogens? Because pnictogens का मतलब होता है सफोकेटिंग, सफोकेटिंग, और कुछ कुछ किताबें इसे पॉइजनस, पॉइजनस भी बोलती है। So basically pnictogens are suffocating और पॉइजनस, इसे इसीलिए इन्हें निकोजेंस बोला जाता है, जो पॉइजनस हो या सफोकेटिंग हो नाइट्रोजन फैमिली में। Usually in pnictogens, usually in suffocating substances, in suffocating substances, जब कभी भी आप किसी सफोकेटिंग सब्सटेंस को देखोगे, e to the power minus three is found, यानी ई की पावर में माइनस थ्री फाउंड। जैसे आप लोग सब जानते हैं कि इसकी ग्रुप वैलेंसी माइनस थ्री होती है, नाइट्रोजन 3 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, तो आपको ये वाला आयन देखने को मिलता है where E belongs to nitrogen family. कौन कौन आता है नाइट्रोजन फैमिली के अंदर? इस नाइट्रोजन फैमिली के मेंबर्स कौन कौन से होते हैं, आओ मैं आपको इसके मेंबर से मुलाकात कराऊं। सबसे पहला member is your nitrogen, then अगला मेंबर इज योर फॉस्फोरस, फिर आर्सेनिक, एंटीमनी। एंटीमनी का सिंबल एस बी होता है, इसका सिंबल एन, इसका सिंबल पी, इसका सिंबल ए एस, एंटीमनी। अगला एलिमेंट होता है बिस्मथ, बी आई। सो आखिरी एलिमेंट जो कि आपकी किताबों में नहीं है वो आप लिखेंगे moscovium. The last element is moscovium, जिसका सिंबल बड़ा प्यारा लगता है मेरे को। अपने दोस्तों को मैं हमेशा फ़ोन करके बोलता हूँ आजकल, जो मुझसे पहले कॉलेज टाइम में बात नहीं करते थे, मतलब कॉलेज टाइम में तो बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे, आ, लेकिन जब लाइफ में वो थोड़ा आगे बढ़ गए and I was in my struggling mode 2014 से लेकर 2019 तक के ड्यूरेशन में <laughs> when we were in my when I was in my struggling mode in the last five years, वो लोगों ने मेरे से थोड़ी बात बात करनी कम कर दी थी। दे वर लाइक कि हम बड़े हो गए हैं, हमारी शादी हो गई है, हमारी जॉब लग गई है, हमारा चालीस हज़ार का पैकेज, हमारा पचास हज़ार का पैकेज, हमारा अस्सी हज़ार का पैकेज, एक लाख का पैकेज, पंड्या से कौन बात करेगा। तो अब अचानक से उनके फ़ोन्स आने लगे हैं, उनके मैसेजेस आने लगे हैं, अब तू तो बड़ा टीचर बन गया है, अनअकैडमी पे तू नंबर वन चल रहा है, यूट्यूब पर तेरे दो लाख सत्तर हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं, तेरे दूसरे चैनल पे भी बाईस हज़ार तेईस हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं, काफ़ी पॉपुलर हो गया, क्या हाल चाल तेरे, कैसा है। तो मैं अब उनका फ़ोन उठा के बोलता हूँ, और भाई और मॉस्कोवियम क्या हाल चाल तेरे, अरे यार तू तो बड़ा मॉस्कोवियम है यार। तो दे वर लाइक क्या तू मॉस्कोवियम क्यों बोलता हूँ? तो मैं बोलता हूँ जाके ज़रा यूट्यूब पे या गूगल पे मॉस्कोवियम का सिंबल चेक कर ले, वही है तू। <laughs> चलो तो मेंबर्स की हम लोग बात करेंगे तो ये इनके मेंबर्स होते हैं, ठीक है, कोई परेशानी। अच्छा, अगर मैं इन एलिमेंट्स के अकरेंस की बात करूं तो हम इनके अगर अकरेंस की बात करें तो मेरे प्यारे बच्चों आप सबसे पहले नाइट्रोजन का डिस्कशन करना चाहोगे तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो नाइट्रोजन आप सभी लोग जानते हो इस 78% इन एटमॉस्फेयर, हमारा नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में 78% पाया जाता है, but in very less quantity, but in very less quantity by mass in earth crust. यानी अगर आप एटमॉस्फेयर की बात करोगे तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप लोगों ने अर्थ क्रस्ट की बात करी तो अर्थ क्रस्ट में इसकी क्वांटिटी बहुत लेस होती है। That is it is thirty third element, it is thirty third abundant element. यानी अगर आप लोग अबंडेंस चेक करोगे तो सबसे ज़्यादा अबंडेंट कुछ होगा, फिर सेकेंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, फिर फिफ्थ, ऐसे करते करते थर्टी थर्ड पोजीशन पर आपको नाइट्रोजन मिलता है इन अर्थ क्रस्ट। ये अर्थ क्रस्ट की बात चल रही है, एटमॉस्फेयर में तो ये सबसे ज़्यादा है लेकिन गैशियस फॉर्म में, लेकिन अगर हम बाय मास अर्थ क्रस्ट की बात करें तो बहुत कम पाया जाता है। नाइट्रोजन के बारे में दूसरी बात करेंगे। नाइट्रोजन आप लोगों को जो दो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मेट है जो आपको अर्थ क्रस्ट में मिनरल के फॉर्म में मिलता है, तो अर्थ क्रस्ट में from earth crust nitrogen is found, from earth crust nitrogen is formed in the form of, in the form of NaNO3, जिसे बोला जाता है Chile saltpetre, and KNO3, that is Indian salt peter, ये इन दो फॉर्मेट में आपको मिलता है। उसके अलावा अर्थ पर भाई हम लोग ह्यूमन बींग्स भी हैं, तो ये प्रोटीन के अंदर मिलता है। प्रोटीन कहाँ से बनता है? बेसिकली प्रोटीन अमाइनो एसिड से बनता है। तो प्रोटीन और अमाइनो एसिड्स का भी एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी पार्ट है। तीसरी बात अगर मैं आपसे करूं फॉस्फोरस की, तो phosphorus, phosphorus is the eleventh most abundant, is the eleventh most abundant element in earth crust, element in earth crust. और ये किस किस फॉर्मेट में मिलता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो क्या मैं पहले इधर का रब कर दूं, मुझे बोर्ड पर हल्की सी स्पेस लगेगी, आप लोग इसको नोट करते चलिएगा, स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, जितना पढ़ा रहा हूँ बस उतना ही लिखना है, इसके अलावा एक्स्ट्रा अपने को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए ग्रेट, सारे नाम लिख लिए होंगे आप लोगों ने। वैसे अभी मैंने class 11th के बच्चों को पीरियोडिक टेबल पढ़ा रहा हूँ, उसमें मैंने ये पूरी पीरियोडिक टेबल के अंदर सब ट्रिक्स वगैरह सब प्रॉपरली बताई है, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो phosphorus eleventh crust, earth crust के अंदर इलेवेंथ अबंडेंट एलिमेंट में आता है ना, नाइट्रोजन से ज़्यादा अबंडेंट होता है ये अर्थ क्रस्ट में। Usually phosphorus is found in, phosphorus is found in apatite family, apatite family in earth crust, यानी अर्थ क्रस्ट के अंदर कुछ सब्सटेंस होते हैं जिन्हें आप लोग एपेटाइट फैमिली से बिलोंग करने का बोलते हो, आप उन्हें बोलते हो कि ये एपेटाइट फैमिली के हैं, ठीक है, they belongs to apatite family. तो ये एपेटाइट फैमिली क्या होती है? तो बेटा एपेटाइट फैमिली का एक जनरल फॉर्मूला होता है और वो फॉर्मूला कुछ ज़्यादा ही कॉम्प्लिकेटेड होता है, तो मैंने उसको याद करने की टेक्निक बनाई है। एक लड़का जिसका नाम है कानू, एक लड़का जिसका नाम है कानू, कानू ने छोड़ा पौ, कानू ने छोड़ा पौ। वो जो ए के फोर्टी सेवन बंदूक होती है, धर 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 धर, ये उसका छोटा भाई है। बंदूक बड़ी, कानू छोटा बच्चा है, तो ये उसका छोटा भाई है। तो वो ए के फोर्टी सेवन है, ये कानू फोर्टी सिक्स है। तो फोर ब्रैकेट के अंदर और सिक्स ब्रैकेट के बाहर। सो कानू ने छोड़ा पौ forty six dot C A X two dot C A X two. This is the general formula, this is the general formula for apatite family, for apatite family, ठीक है।
कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अब एपेटाइट फैमिली में you are clearly observing phosphorus दिखाई दे रहा है। अगर यहां पर एक्स की जगह पे क्लोरीन आ जाता तो ये बन जाएगा chlor apatite, A P E T I T, it will become chlor apatite. कानू ने छोड़ा पौ 46 टाइम्स सी ए सी एल टू। अगर यहां पर ओ एच टू आ जाए तो ये बन जाता है हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी एपेटाइट। फॉर्मूला बन जाएगा कानू ने छोड़ा पौ 46 टाइम्स सी ए ओ एच टू। और अगर यहाँ पर फ्लोरीन आ जाए तो ये बन जाता है फ्लोर एपेटाइट, कानू ने छोड़ा पौ 46 टाइम्स सी ए एफ टू। तो ये तीन एलिमेंट्स, आई मीन ये तीन कंपाउंड्स जिसके अंदर आपका फॉस्फोरस अबंडेंट क्वांटिटी में मिलता है, आप लोगों को देखना होता है। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी मेरे प्यारो, मेरे लाडलो, आगे बढ़े गुलजारी लालो। चलिए फिफ्थ पॉइंट अपन देखते हैं। इसके अलावा फॉस्फोरस कहाँ मिलता है? Phosphorus is found in energy molecule, is found in ATP. Human body में जो एटीपी बनता है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट्स, ये उसके अंदर मिलता है। उसके अलावा ये आपके जेनेटिक मटेरियल का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ये आपके जेनेटिक मटेरियल का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, यानी कि आपका जो डीएनए, आपका जो आरएनए एक्सेट्रा, ये जो होते हैं इनके अंदर फॉस्फोरस पाया जाता है। अगर नहीं पता तो जान लो, क्योंकि बायोमोलिक्यूल्स जब पढ़ाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो न्यूक्लिक एसिड होता है उसके अंदर फॉस्फेट ग्रुप पाया जाता है। तो फॉस्फेट ग्रुप पाया जाने की वजह से ये मेरे प्यारे बच्चों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा, उसके अलावा आपको ये एग्स के अंदर मिलेगा, एग्स के अंदर मिलता है, ये अंडों के अंदर मिलता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, एग्स के अंदर मिलता है। तो देखा जाए तो फॉस्फोरस की थोड़ी सी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस नाइट्रोजन से भी ज़्यादा है। अच्छा, उसके अलावा अगर मैं बात करूं बाकी सारे एलिमेंट की, arsenic, bismuth, antimony and moscovium are found in traces quantity. इनकी क्वांटिटी एकदम कम होती है, एकदम ट्रेसेस क्वांटिटी में पाए जाते हैं, इनकी कोई ज़्यादा अबंडेंस नहीं होती। बस इतना नोट कर लो। ये इस चैप्टर का इंट्रोडक्टरी पार्ट हो गया, ये इस चैप्टर का इंट्रोडक्टरी पार्ट हो गया। फिर हम लोग एटॉमिक एंड Physical Properties की तरफ चलते हैं। But before that please note it down, note it down, done, great. चलो बहुत बढ़िया। मैं आप लोगों को जो जो चीज़ें पढ़ा रहा हूँ वो सब आप लोगों को ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने में मदद करेगी। थ्योरी लिखना और रटना भूल जाओ। हाँ, किसी और स्टेट बोर्ड के हो तो कोई ट्रबल नहीं, लेकिन अगर आप लोग jee, neet और cbse के हो तो बेटा ऑब्जेक्टिव सॉल्व करना ही आपका मेजर टारगेट है, और किसी भी स्टेट बोर्ड के बच्चे का भी ऑब्जेक्टिव बनाना ही हमारा मेजर टारगेट होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे आप लोग atomic and physical properties of group 15 elements. Atomic and physical properties of group 15 elements, जिसमें सबसे पहली property that we are going to discuss is the electronic configurations. Electronic configurations, electronic configurations आप लोगों को कराना मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उससे पहले अपन यहाँ पर सारे एलिमेंट्स लिख लेते हैं। नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, बिस्मथ से पहले एंटीमनी, फिर बिस्मथ और फिर मॉस्कोवियम। हम लोग सब जानते हैं nitrogen is found in period 2, period 3, period 4, period 5, period 6 and period 7। ठीक है, चलो, क्योंकि ये ग्रुप का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन N S two N P three होता है, हम नाइट्रोजन के केस में क्या करेंगे, देखो बड़ा इजी खेल खेलेंगे। हम यहां पर लिखेंगे हीलियम, हम यहां पर लिखेंगे नियॉन, हम यहां पर लिखेंगे argon, krypton, xenon and radon. Sir halogen क्यों लिखें? देखो एक्चुअली क्या होता है, जब किसी एटम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा जाता है, जैसे मैंने नाइट्रोजन का लिखा, तो जब आप नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे, आप पहले लिखोगे one S two, two S two और टू पी थ्री। ना ये तो आपका वैलेंस हो गया, ये तो आपका वैलेंस शेल हो गया, लेकिन ये क्या है? आप बोलोगे ये आपका इनर ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स हैं, these are inner orbital electron. और ये किससे मैच कर रहा है? ये किससे मैच कर रहा है? It is matching exactly to the electronic configuration of helium. तो इनर ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन्स को हम लोग कभी-कभी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन भी लिखते हैं। मतलब हम लोग क्या बोलते हैं कि इस एटम का जो इनर कोर होगा, जो अंदर की तरफ यानी वैलेंस शेल के अंदर की तरफ जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन रखेंगे, जैसे यहां पर आपको दिखाई दे रहा है। वहीं अगर आप लोग फॉस्फोरस का बनाओगे तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P three. Now this is valence shell.
लेकिन अब आप जब इस पर फोकस मार रहे हो तो ये इसका इनर ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ये इसका इनर ऑर्बिटल्स हो गए, और ये किससे मैच कर रहा है, ये एग्जैक्टली नियॉन के कॉन्फ़िगरेशन से मैच कर रहा है। तो हो गया ना, इनका inner shell orbital is exactly similar to the noble gas configuration. तो हम लोग क्या करते हैं, क्योंकि जैसे जैसे आप नीचे जाते हो, इसमें 8 जोड़ा तो आ गया 15, फिर इसमें आपने 18 जोड़ा तो आ गया 33, फिर आपने इसमें 18 जोड़ा तो आ गया 51, 51, आपने इसमें 32 जोड़ा तो आ गया 83, एंड लाइकवाइज फिर 32 जोड़ोगे तो आ जाएगा 105, एक सौ, अ, पंद्रह आ जाएगा, 115। तो जब आप इनके Atomic नंबर को चेक करोगे तो इतने ज़्यादा बड़े-बड़े Atomic नंबर के लिए one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, फिर फोर एस टू, फिर थ्री डी टेन, फिर फोर पी सिक्स, फिर फाइव एस टू, इतना बड़ा कौन लिखेगा। इसलिए हम लोग क्या मान लेते हैं कि इनका जो इनर कोर है, इनका जो इनर शेल है, वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन से बना हुआ है। अब बस इस नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को लिख देने के बाद जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को उठाओ और फॉलो करो। N S two N P three, N मतलब शेल, तो इसको लिखूंगा मैं two S two, two P three, इसको मैं लिखूंगा three S two, three P three, इसको मैं क्या लिखूंगा फोर एस टू। लेकिन एक बात समझो, according to Aufbau principle in class 11th हमने सीखा था, आफबाउ प्रिंसिपल के हिसाब से फोर एस के बाद में थ्री डी भरा जाना चाहिए, तो three D ten and then four P six. समझ में आ गई बात? तो इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को आप लोग ऐसे लिखेंगे, three D ten, four S two, four P six. कायदे से पहले ये भरेगा, फिर ये भरेगा, फिर ये भरेगा, लेकिन रिप्रेजेंट क्योंकि अपन कर रहे हैं तो रिप्रेजेंटेशन में ये तरीका ठीक है। इसका मतलब यहां पर इसका थ्री डी जीरो होगा, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहां आकर खत्म हो गया। इसके इलेक्ट्रॉन तो पी में ही नहीं है भर पाए पूरे तरीके से, पी में ही 3 इलेक्ट्रॉन है, अगर पी में 6 होते तब मैं डी में जाने की सोचता, लेकिन इलेक्ट्रॉन खत्म होगा तो इसका थ्री डी जीरो मानेंगे। अच्छा, इसका क्या होगा, four D ten, five S two, five P six, यानी फाइव एस के बाद three D, sorry five S के बाद फोर डी टेन, फिर फाइव पी सिक्स। अब यहां पर क्या आएगा, फाइव डी टेन। लेकिन हमने ये सीखा आफबाउ प्रिंसिपल में कि फाइव डी भरने से पहले आपको पहले फोर एफ भरना पड़ता है। तो पहले आप भरेंगे फोर एफ फोर्टीन, फिर आप भरेंगे फाइव डी टेन, फिर आएगा आपका six S two and six P three.
सॉरी थ्री थ्री आएगा, तुम बोल भी नहीं रहे हो सर, गलत लिख रहे हो, क्या गुंडे बनोगे रे। अच्छा इधर क्या भरेंगे, five F fourteen, six D ten, seven S two, seven P three. तो अगर आपको इतना बड़ा याद नहीं करना है, आप इतना तो याद कर ही सकते हो, इतना इतना याद कर लो बस, ठीक है। तो that is the electronic configuration. अच्छा एक बात ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा आगे आने वाली अगली प्रॉपर्टी में। तो एक बार जरा ध्यान से इन दोनों के कॉन्फ़िगरेशन को ऑब्जर्व करो, कर लिया। अब इन दोनों के कॉन्फ़िगरेशन को, को ऑब्जर्व करो। यू आर ऑब्जर्विंग कि हमने पहले इलेक्ट्रॉन फोर एस में रखा, हमने पहले इलेक्ट्रॉन फोर एस में रखा, फिर हम उतर के अंदर आए, फिर हम उतर के अंदर आए और फिर हम उछल के बाहर गए। समझ गए ना? अचानक से एक डी ऑर्बिटल अंदर आ गया, अचानक से एक डी ऑर्बिटल अंदर आ गया। तो यहाँ पर इसकी वजह से कुछ प्रॉपर्टीज में जरूर बदलाव आएगा, that we will discuss, don't worry, that we will discuss. But पहले जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि हम लोग आगे बढ़ सकें।